अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ये देश है हमारा। इस हफ्ते ये देश है हमारा में हम सीधी और सपाट बात करेंगे, क्या हिंसा सहने के बाद भी चुप रहना चाहिए? हिंसा सहो और चुप रहो, क्या यही एजेंडा हो सकता है? आज ये देश है हमारा में इसी पर होगी जनता जनार्दन के बीच से सबसे बड़ी चर्चा।
दिल्ली में दंगा किसकी साजिश? दिल्ली में हिंसा का सूत्रधार कौन? पहले रामनवमी पर पाँच राज्यों में हिंसा और अब हनुमान जयंती की शोभा यात्रा पर हमला। हनुमान जयंती के दिन दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में भव्य शोभा यात्रा निकली, लेकिन जैसे ही ये शोभा यात्रा मस्जिद के सामने से निकली तो पथराव शुरू हो गया। दंगाइयों ने पुलिस को भी नहीं बख्शा। इस घटना में कुछ पुलिसकर्मी भी घायल हुए। पुलिस ने फायरिंग करने वाले असलम और उसके कुछ साथियों को गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन एक बड़ा मुद्दा और है। ये वो दौर है जब जुल्म के खिलाफ आवाज उठाने वाले लोगों को शक की निगाहों से देखा जा रहा है। करौली में हिंसा हुई, कहा गया मुस्लिम मोहल्लों से हिंदू नववर्ष का जुलूस निकाला क्यों? रामनवमी पर एक के बाद एक कई राज्यों में शोभा यात्रा का स्वागत पत्थरों और पेट्रोल बम से हुआ, लेकिन कहा गया संवेदनशील इलाकों से निकले क्यों?
ये पूरी जवाबदारी पुलिस प्रशासन की है और स्थानीय प्रशासन की है, जिसकी वजह से ये सब घटना हुई है।
दंगाई छोड़े नहीं जाएँगे, कठोरतम कार्रवाई की जाएगी।
कश्मीरी पंडितों को कश्मीर से खदेड़ा गया, उस वक्त सब चुप रहे। आज उस त्रासदी को कुछ तथाकथित बुद्धिजीवी प्रोपेगेंडा बताते हैं। अब एक बार फिर कश्मीरी पंडितों को लश्कर इस्लाम ने बाकायदा चिट्ठी लिखकर धमकी दी है, लेकिन अब भी सब चुप हैं। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। क्या लोकतंत्र के लिए ऐसी परंपरा सही है? और क्या सांप्रदायिकता और धर्मनिरपेक्षता का एक तरफा रूट हो सकता है? आज इसी मुद्दे पर होगी सबसे बड़ी चर्चा। हिंसा सहो चुप रहो।
अब थोड़ा इत्मीनान से बैठिए। कुछ तथाकथित बुद्धिजीवियों ने, मेरे ही कार्यक्रम ने, कुछ बड़े नेताओं ने यह भी कहा कि रामनवमी पर जो हुआ वो झूठ है, प्रोपेगेंडा है, ड्रामा है। आज ऐसे तमाम लोगों के लिए मैं आंखें खोलने का दिन है। मैं आपको कुछ शॉर्ट्स दिखा रहा हूं, जो यहां पर भी बैठे हैं वो इन शॉर्ट्स को ध्यान से देखिए। स्क्रीन के दोनों तरफ वो शॉर्ट्स दिख रहे हैं। मैं 16 साल के शिवम की आपको तस्वीरें दिखा रहा हूं। शिवम रामनवमी पर हुआ जो दंगा था, जो हिंसा थी, उसका गवाह है। 16 साल के शिवम को इतनी बेरहमी से मारा गया कि चोट से सिर की हड्डियां टूट गई और उसके ब्रेन यानी दिमाग में घुस गई। 17 अप्रैल को शिवम के बहन की शादी थी, लेकिन जिस भाई को शादी की रस्में अदा करनी थी, पूरी करनी थी, वो इस समय आईसीयू में जिंदगी और मौत से जूझ रहा है। इसलिए इस शादी को भी फिलहाल टाल दिया गया है। जो तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं ये शिवम की है और ऐसा माना जा रहा है कि शिवम मानसिक तौर पर बहुत कमजोर हो गया है। वो कब ठीक होगा ये तो महादेव ही जानते हैं, ईश्वर ही जानते हैं। लेकिन जो लोग कहते हैं ये झूठ है, प्रोपेगेंडा है, कुछ हुआ ही नहीं, सिर्फ तमाशा और बखेड़ा बड़ा किया जा रहा है। इंदौर के एक अस्पताल में शिवम का इस समय इलाज चल रहा है और यह तस्वीर मैं आपको इस समय दिखा रहा हूं। मेरे साथ आज की चर्चा में सुबुई खान है, मेरे साथ आज की चर्चा में Gaurav Bhatia है, प्रवक्ता है भारतीय जनता पार्टी के, शादाब चौहान है, नेता है पीस पार्टी के, आचार्य प्रमोद कृष्णम है, नेता है कांग्रेस पार्टी के। सुबुई खान, हिंसा सहो लेकिन चुप रहो, क्यों?
अमीश, बहुत अच्छी दो लाइनों से आपके कार्यक्रम की शुरुआत हुई है कि हम आह भी लेते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होती। तुष्टीकरण की राजनीति का ऐसा विभत्स स्वरूप हमें आज हमारे देश में देखने को मिल रहा है कि सिर्फ वोटर नाराज होने नहीं चाहिए, वो वोट बैंक बना रहे, उनके अपराधों पे पर्दा डालने की कोशिश करी जाती है। ये बच्चा, ये शिवम जो ये हमारे सामने अस्पताल के बेड पर लेटा है, क्या ये ड्रामा है? क्या ये सत्य नहीं है? इसके लिए भी हम लोगों को डिबेट्स करनी पड़ती हैं, अपने जख्म को दिखा के बार-बार ये चिल्लाना पड़ता है कि देखिए हमारे शरीर पर जख्म लगा है, और सामने वाला कहता है कि नहीं नहीं नहीं, आप अगर ये भी दिखा रहे हैं तो आप हमारे मजहब के ऊपर कोई उंगली उठा रहे हैं। रामनवमी पे पत्थरबाजी होना,
अब जिसने शिवम को मारा उसके घर पर अगर बुलडोजर चल गया तो इतनी हाय तौबा मची हुई है। शादाब चौहान, आप, आपकी पार्टी के नेता, आपके बड़े-बड़े दानिश्वर लोग ये कहते हैं बुलडोजर चलाना गैर कानूनी है। एक बात बताइए, ये शिवम के दिमाग में उसकी हड्डियां डाल देना किस कानून के तहत आता है और कौन सी जिनेवा कन्वेंशन की जानकारी आप परसों तरसों दे रहे थे?
दो बातें मैं कहूँगा कि एक चीज निकल कर आई है, इसमें विदेशी ताकतों का इन्वॉल्वमेंट है इन फसादात में, मैं उसको स्वीकार करता हूँ सरकार की रिकमेंडेशन को। और मेरा ओपिनियन है कि अमेरिका और आईएसआईएस मिलकर के मर्यादा पुरुष श्री राम की यात्राओं में एक गुंडों की फौज को इंप्लांट कर रहा है जो जाकर के मस्जिदों पर झंडे लगाती है, बकवास करती है, और कोई भी वायलेंस होता है किसी की भी तरफ से होता है, हम उसको न सिर्फ कंडेम करते हैं। और जो शिवम के साथ हुआ डेफिनेटली गलत हुआ, लेकिन बुलडोजर चलाना अगर है तो फिर अदालतों को बंद कर दीजिए, फिर पुलिस तय करेगी कौन अपराधी है कौन नहीं है। जो नहीं, let me complete, जो, जो घर प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दिया जाता है उस पर बुलडोजर यह कह के चला जाता है कि अवैध है।
अमीश, पांच सेकेंड, पांच सेकेंड्स।
क्या मतलब प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अवैध जमीन पर मकान बनाए जा रहे हैं? पूरी तरह से राजनीतिक लाभ के लिए हिंदुस्तान के कल्चर को कत्ल किया जा रहा है सिर्फ राजनीतिक लाभ के लिए।
कौन कर रहा है राजनीतिक लाभ के लिए इस कल्चर को कत्ल?
एक बड़े वकील सुप्रीम कोर्ट के मेरे बड़े भाई हैं वो, उन्होंने कहा था हर दंगा आरएसएस के लोग कराते हैं। मेरे बड़े भाई ने कहा था सुप्रीम कोर्ट के बड़े वकील, मेरा भाई ये खड़ा है Gaurav Bhatia.
शादाब भाई एक सवाल है, पांच सेकेंड, पांच सेकेंड का एक सवाल है अमीश प्लीज। इन्होंने अभी नेशनल टीवी पे माना कि अंतर्राष्ट्रीय साजिश है, बाहर के लोग प्लांट किए जा रहे हैं, लेकिन वहीं जब हम एनआरसी की बात करते हैं कि भाई एक रजिस्टर ऑफ सिटीजन बनने दीजिए, पता चल जाए कौन अंतर्राष्ट्रीय ताकतें हैं, कौन घुसपैठी हैं, तो यही शादाब चौहान एनआरसी के खिलाफ झंडा बरदार बन जाते हैं।
मैडम मैं बता दिया, मैं बता दिया, अमेरिका, अमेरिका और आईएसआईएस गठबंधन करके श्री राम को बदनाम करने के लिए सेफरन ऑर्गेनाइजेशन का इस्तेमाल कर रहा है।
नहीं नहीं, आपने कौन सी अपनी एफबीआई खोल रखी है? आपने अमेरिका का नाम ले लिया। ठीक है Gaurav Bhatia, ठीक है गौरव, Gaurav Bhatia, आरएसएस के लोग दंगा कराते हैं। इस देश में तो एक नेता थे, नेता है, हालाँकि पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जो अभी लोकसभा चुनाव लड़े थे 2019 में 4 लाख वोटों से हार गए वो अपना चुनाव। वो माननीय दिग्विजय सिंह जिन्होंने फर्जी फोटो भी ट्वीट किया, उन्होंने तो ये भी कहते था 26/11 भी आरएसएस की साजिश है। वो एक किताब का विमोचन करने के लिए गए थे और कांग्रेस का शासन था, उन्होंने बोला 26/11 तो BJP की साजिश है। उन्होंने तो पाकिस्तान को क्लीन चिट दे दी थी। एक बार फिर कहा जा रहा है कि आरएसएस और BJP की साजिश है। अशोक गहलोत ने भी यही बात बोला।
इसे कहने में मुझे गर्व है कि हिंदू धर्म जो है और जो हिंदू है वो पूरे विश्व में सबसे ज्यादा सहिष्णु है और ये बात इनको माननी होगी। और ये दुख की बात है कि राम नवमी अगर मनाई जा रही है तो उस पर पत्थर चलाए जाते हैं और दिग्विजय सिंह एक झूठा ट्वीट कर देते हैं, वो कहीं और की तस्वीर दिखाते हैं। ये बात अलग है कि दिग्गी राजा का बज गया बाजा, एफआईआर हो रखी है, उनकी गिरफ्तारी भी होगी। और दूसरी तरफ अशोक गहलोत है। अशोक गहलोत कहते हैं जो नववर्ष मनाया जा रहा था हिंदुओं का, उस पे प्रधानमंत्री जी को माफी मांगनी चाहिए। कानून व्यवस्था विषय है प्रदेश की सरकार का, लेकिन माफी नरेंद्र मोदी जी मांगे। मैं इतना ही कहूँगा अमीश जी, अगर सपोलो को सपोले वो होते हैं जो देश का दूध पीते हैं, आस्तीन के सांप होते हैं और फिर यहीं हमें डसते हैं। उनके ऊपर बुलडोजर ही चलाया जाएगा, उनको दूध नहीं पिलाया जाएगा। यही नया मॉडल है। और बुलडोजर जो इन लोगों को आपत्ति है, मैं बता दूं,
लेकिन मैं आज आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, दिल की गहराइयों से मेरा सवाल है, शिवम का क्या दोष था जिसकी बहन की शादी थी?
शिवम का दोष देखिए ये था कि वो हिंदू था, और ये इसलिए है कि राहुल गांधी कहते हैं हिंदुत्व का मतलब है बोको हरम और आईसिस। मैं ये कहूंगा मस्जिद के बाहर ये कहते हैं भगवा नहीं लहरा सकते हैं। मैं पूछना चाहता हूं, क्या मस्जिद के बाहर की रोड जो है वो हिंदुस्तान की नहीं है? वहां भगवा भी लहराया जाएगा, ढोल भी बजाया जाएगा, नववर्ष भी मनाया जाएगा।
ठीक है, ठीक है, मैं मैं अच्छा, आचार्य प्रमोद कृष्णम,
और एक बात और, बस एक बात देखिए, यहां शादाब चौहान है, इनका ट्वीट है, क्या कहते हैं मालूम है? हमें निजाम मुस्तफ़ा चाहिए।
हाँ कहा इन्होंने मेरे कार्यक्रम में भी कहा।
निजाम मुस्तफ़ा, निजाम मुस्तफ़ा का मतलब है पंथ निरपेक्षता नहीं। तो फिर सपोले हुए या भारत से प्यार करने वाले नागरिक हुए, ये आप बताइए, और इनके साथ क्या होना चाहिए?
जी जी जी, मैं अच्छा
अदालत को बंद करके आप सब पे बुलडोजर चलवा दीजिए, कल को हमारी सरकार आएगी फिर आपके ऊपर बुलडोजर चल जाएगा।
नहीं, निजाम मुस्तफ़ा पे उत्तर दे दीजिए।
हाँ बिल्कुल दे देंगे।
हाँ दीजिए, सही है गलत है बताइए।
निजा, निजाम बिल्कुल जो ट्वीट किया है कायम है।
जहां हलाला होता है, सत्तर साल का बुढ़ा अठारह साल की बच्ची से निकाह कर लेता है, जहां पे चार महिलाएं शादी हो सकती है, वो सही है गलत है?
सुनिए अब अब सुन अब सुन लीजिए, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए। नहीं नहीं, ये ये आप तय नहीं करेंगे, आपको डेफिनेशन नहीं पता, आपको जिस चीज की डेफिनेशन नहीं, हाँ डेफिनेशन मैं बता रहा हूं।
भारत को बदलेंगे ये, आप बताइए। हाँ अच्छा, एक धर्म
नहीं, आपको
अब सुन,
का राज होगा या
निजाम
अब सुन लीजिए,
नहीं?
मुस्तफा का शासन चाहिए।
हाँ पूछिए, संविधान चाहिए या निजाम
जवाब जवाब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए ना।
तालिबान में भी तो निजाम
आ, अब
मुस्तफा चाहिए?
मुस्तफा है, सीरिया में भी तो निजाम मुस्तफा है,
दोनों का जवाब दे रहा हूं। नहीं, नहीं है, नहीं, सुन लीजिए, आप सुन लीजिए।
हाँ नहीं है, नहीं है।
पाकिस्तान में भी निजाम मुस्तफा चल रहा है।
संविधान सुन ली, अब जवाब सुन लीजिए। संविधान चाहिए निजाम मुस्तफा। इस देश में रामराज, अंबेडकर राज, लोहिया राज की बात हुई है। संविधान बदलना नहीं है, बल्कि जिस तरीके से निजाम मुस्तफा में न्याय था वही निजाम मुस्तफा है।
तो कह दीजिए ट्रिपल तलाक गलत है, कहिए कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, बोलिए होना चाहिए कि
किसी पर अत्याचार ना हो, किसी से भेदभाव ना
नहीं, एक
नहीं होना चाहिए,
हो, महिलाओं के
एक करके, एक,
पूछिए।
अधिकार हो, यह हमारा निजाम मुस्तफा है।
एक मैं देखिए, मुझे आचार्य प्रमोद कृष्णम के पास भी आना। आचार्य जी, इस देश के अंदर रामनवमी में एक पैटर्न चला और वो पैटर्न ये चला, पहले पत्थर चलाए गए, खदेड़ा गया और फिर घर से भी निकाला जा रहा है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि हिंसा सहो और चुप रहो, बोलो मत, इससे हिंदू मुसलमान हो जाता है।
अमीश, धर्म की किसी किताब में नहीं लिखा है कि झगड़ा करना ठीक है, फसाद करना ठीक है, दंगा करना ठीक है, हिंसा करना ठीक है, नफरत करना ठीक है।
जी।
लेकिन अफसोस इस बात का है कि सारे झगड़े धर्म के नाम पर ही किए जा रहे हैं।